हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम सुनेंगे Anil Mohan द्वारा लिखा गया Devraj Chauhan का मज़ेदार उपन्यास सावधान हिंदुस्तान का part three. Please like share subscribe my channel. नाम तुम्हारा असली है अहमद, तुम्हारा असली है तो मेरा भी असली है, मेरा तो नकली है। हामिद अली ने कहा था कि नकली नाम का इस्तेमाल करना ताकि बाद में सुरक्षित रह सको। तुम्हारा नकली है तो मेरा नाम कैसे असली हो सकता है? अहमद ने कहा। इसका मतलब फैजल का असली नाम भी कुछ और है। ये हामिद अली का काम है और उसी की प्लानिंग से हो रहा है। हमें सिर्फ काम की बातें करनी चाहिए। सतर्क हो जाओ, हम सोसाइटी के गेट तक पहुंचने जा रहे हैं। मामला तुम संभालोगे उधर का। हाँ। वे गेट पर पहुंचे, बैरियर लगाया। पैदल लोग बैरियर के बगल से होकर निकल रहे थे। एक गार्ड बैरियर के पास रस्सा पकड़कर बैठा था। किसी गाड़ी ने भीतर बाहर जाना होता तो रस्सा ढीला कर देता, जिससे कि बैरियर ऊपर उठ जाता। बाकी दोनों गार्ड गेट के दाएं बाएं दाएं बाएं के कोने पर खड़े थे कि बाएं वाले ने फौरन उन्हें रोक लिया। कहाँ जा रहे हो? गार्ड ने पूछा। भीतर और कहाँ? रईस ने लापरवाही से कहा। किसके पास जाना है? गार्ड बोला। नागपाड़े साहब के पास। तुम तो जानते हो मैं कई बार पहले भी आ चुका हूँ, पर मैं तो तुम्हें पहली बार देख रहा हूँ। क्यों मजाक करते हो यार, कितनी बार तो। नागपाड़े साहब कौन सी बिल्डिंग में रहते हैं? गार्ड की नज़रें रईस के चेहरे पर थी। बिल्डिंग? रईस ने एक इमारत की तरफ इशारा कर दिया। वो वाली। वो एबीसीडी कौन सी है, इतना तो पता होगा। ये तो पता नहीं, रईस बोला। बस आते हैं और चले जाते हैं। इतनी सख्ती से क्यों पूछ रहे हो? ये मेरी ड्यूटी है, हर नए आदमी से। मैं नया नहीं हूँ, कई बार पहले भी आ चुका। मैंने तुम्हें पहले कभी नहीं देखा, गार्ड ने स्पष्ट कहा। मुझे भी नहीं देखा, खामोश खड़ा अहमद कह उठा। नहीं, कमाल है, तुम कैसी ड्यूटी करते हो जो ये भी नहीं पहचान रहे कि हम पहले भी आते रहते हैं। तभी भीतर से एक कार बाहर की तरफ आती दिखाई दी तो गार्ड बोला, बाजू हटो। दोनों एक तरफ हो गए। उसी पल तीसरे गार्ड ने रास्ता ढीला किया तो बैरियर उठ गया। कार बाहर गई तो बैरियर नीचे कर दिया गया।
तुम लोग भीतर नहीं जा सकते, गार्ड बोला। भीतर जाने का एक ही रास्ता है कि नागपाड़े साहब को फ़ोन करो, वो गेट पर हमें फ़ोन करेंगे, उसके बाद ही तुम लोग भीतर जा सकोगे। अहमद और रईस गेट के कई कदम पीछे हट गए। यहाँ के गार्ड बहुत सख्त किस्म के हैं, अहमद बोला। भीतर जाना बहुत आसान है अहमद। कैसे? एक फ़ोन गार्ड्स रूम में आया कि मैं नागपाड़े बोल रहा हूँ। गेट पर जो दो आदमी खड़े हैं, उन्हें उनके पास भेज दो। कहने के साथ ही फ़ोन करने वाला भीतर की बिल्डिंग के किसी फ्लैट का पता बता दे। Good idea. इसके लिए हमें गार्ड रूम का फ़ोन नंबर जानना होगा, रईस ने कहा। तभी फैजल उनके पास आ पहुँचा। क्या हाल है दोस्तों? गार्ड भीतर नहीं जाने दे रहा। लेकिन हम सफल हो सकते हैं, अहमद बोला। वो बात की बात है, आओ भीतर चलें, कहकर फैजल गेट के पास जा पहुँचा। रईस और अहमद उसके साथ थे। वही गार्ड फैजल को देखकर ही मुस्कुराकर कह उठा, कैसे हो वसीम भाई? बढ़िया है, तुम कहो। फैजल मुस्कुराया, अपनी तो ऐसे ही कट रही है। गार्ड ने उन दोनों को देखा, तुम दोनों भीतर नहीं जा सकते, ये मेरे साथ है। फैजल कह उठा, पर ये तो किसी नागपाड़ा साहब से। गार्ड ने कहना चाहा, ये मेरे साथ है और हम नेताजी के यहाँ जा रहे हैं। तुम कहते हो तो ठीक है। वो तीनों बैरियर के पास से निकलकर भीतर प्रवेश कर गए। तुम्हारा नाम वसीम है? रईस बोला। नहीं। वो गार्ड तुम्हें वसीम कह रहा था और तुम लोग मुझे फैजल के नाम से जानते हो। फैजल मुस्कुराया। मतलब कि तुम्हारा असली नाम कुछ और ही है। रईस ने गहरी सांस ली। नाम के चक्कर में मत पड़ो, सिर्फ मेरे से वास्ता रखो। तुम यहाँ आते रहते हो? अहमद ने पूछा। किस नेता की बात कर रहे थे तुम गार्ड से? मैं यहाँ एक नेता से मिलने कई बार आ चुका हूँ, नेता राघवन कराड़े। तुम्हारा संबंध नेता से है? हम जैसे लोगों का वास्ता नेताओं के साथ भी होता है। कभी कभी वो हमें पैसा देते हैं कि हम बम विस्फोट करें, इससे वे अपनी राजनीति चमकाते हैं। कई नेता तो हमसे भी बड़े आतंकवादी हैं। कमाल है, अहमद बोला। साधारण बात है, तुमने इस नेता के कहने पर विस्फोट किए दो बार, इससे नेता को क्या मिला वो जाने। मैंने तो पैसे लिए और विस्फोट कर दिए। हम जो काम करते हैं वो बिजनेस है। शर्त यह है कि हमारे संबंध सही लोगों से जुड़ जाए और वो भी हमारा सही इस्तेमाल करे, फैजल ने कहा।
हामिद अली को पता है कि तुम पैसे लेकर नेता के इशारे पर विस्फोट करते हो। सब पता है। हामिद अली को क्या चाहिए? बम विस्फोट ही तो चाहिए। इसी आतंक को फैलाने के वो हमें पैसे देता है। मेरे ऐसे कई लोगों से संबंध है जो समाज के सफ़ेद पोश हैं। तुम तो बहुत तेज हो, रईस कह उठा। मैं ऐसे ही समझ रहा था। भीतर वे एक सात मंजिला इमारत के पास पहुंचकर ठिठके। पिलरों पर खड़ी इमारतों के नीचे गाड़ियाँ पार्क हुई पड़ी थी। लोग आ जा रहे थे। चहल पहल पर्याप्त थी। तीनों की निगाह इमारत के पिलरों पर जाने लगी। अहमद ने सिगरेट निकाली और उन दोनों की तरफ़ बढ़ाई। लो, मैं नहीं पीता, मैं भी नहीं। अहमद ने सिगरेट सुलगाई और आगे बढ़ गया। वो इमारत के नीचे पार्किंग में कारों के पास से होता हुआ आगे बढ़ने लगा। उसकी निगाह ऊपर से नीचे हर तरफ़ जा रही थी। चेहरे पर गंभीरता थी। पूरी इमारत का चक्कर काटकर वापस आया। फैजल वहीं टहल रहा था। रईस कहाँ है? वो सामने कार के पास खड़ा है। फैजल ने सामने इशारा किया। आओ। दोनों रईस के पास जा पहुँचे। क्या देखा तुम दोनों ने? फैजल बोला, तुम यहाँ पहले भी आ चुके हो। तुम कहो, रईस ने कहा। पहले मैं तुम लोगों के मुँह से कुछ सुनना चाहता हूँ। तो मैं बताता हूँ। इस एक इमारत का दायरा पैंतीस सौ वर्ग फुट के करीब है, अहमद बोला, और ये इकतीस पिलरों पर खड़ी है। अधिकतर पिलर दो से ढाई फुट चौड़े और दो फुट की मोटाई में हैं। पिलर बेहद मज़बूत है, वरना इन पर इतनी बड़ी इमारत न खड़ी हो पाती। यहाँ काफ़ी बड़े फ्लैट हैं और तुम कहते हो ऐसी ग्यारह बिल्डिंगें हैं यहाँ जिन्हें उड़ाया जा सकता है। पर मेरा ख्याल है कि तुम्हारा दिमाग खराब है जो ऐसा सोच रहे हो। वो कैसे? फैजल के चेहरे पर कोई भाव नहीं था। हर बिल्डिंग में इकतीस पिलर हैं तो बेहद कठिन है इन्हें उड़ाना। यहाँ कोई बम काम करने वाला नहीं है। डायनामाइट का इस्तेमाल करना होगा, जो कि मुझे संभव नहीं लगता। संभव हुआ भी तो एक दो से ज़्यादा बिल्डिंग हम नहीं उड़ा सकते। इसमें भी हमें तगड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। हमें नहीं, ये प्लान हामिद अली का है। किसी को भी मेहनत करनी पड़े, काम तो इंसान ही करेगा। फिर कितने इंसान यहाँ काम करेंगे? ये काम एक दो के बस का नहीं है। बारूद हम किसी तरह भीतर ले भी आए तो काम कैसे होगा? कैसे उसे लगाया जाएगा? देख ही रहे हो कि यहाँ हर वक्त लोगों का आना जाना लगा रहता है और रात को गार्ड्स घूमते हैं। अहमद का स्वर धीमा था। फैजल खामोश रहा। रईस बेचैन चेहरे को इधर उधर घुमा रहा था।
ऐसा काम करने की सोचो कि जो हम कर पाएँ, यानी कि कोई भी काम करे, वो काम कर सके। ये कठिन टारगेट है। अहमद ने फैजल के चेहरे को देखा। तुम्हें अमेरिका को भूल जाना चाहिए कि वहाँ कैसा हमला हुआ था। फैजल ने अहमद को देखा। आसान टारगेट देखो। न्यू ईयर की रात होटलों के डिस्कोथेक सही रहेंगे धमाके करने के लिए, अहमद ने पुनः कहा। तुम क्या कहते हो? फैजल ने रईस को देखा। कोई भी काम कठिन नहीं होता, बस दीवानगी होनी चाहिए काम पूरा करने की, रईस बोला। सही कहते हो, फैजल ने सिर हिलाया। सिर्फ दीवानगी चाहिए कि काम पूरा करना है, कोई भी काम कठिन नहीं होता। जान हथेली पर रखकर चलो तो सब आसानी से पूरे हो जाते हैं और जान भी सलामत रहती है। एक इमारत को उड़ाने के लिए हमें छह लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, रईस बोला। काम रात को ढाई बजे से चार बजे तक किया जा सकता है। उस वक्त गार्ड्स भी पहरा देते थक चुके होंगे, कुछ तो नींद में भी होंगे। कोई भी इतनी ईमानदारी से नौकरी नहीं करता होगा कि रात को एक दो घंटों की नींद न ले। हम शाम को ही बारूद के साथ यहाँ प्रवेश कराएंगे, क्योंकि रात को बाहरी आदमी के आने पर सख्ती से पूछताछ होती होगी, इसलिए शाम को ही आना ठीक रहेगा। और हम कार में ही बैठे रहेंगे। कार के शीशे काले होंगे, किसी को पता नहीं चलेगा। लेकिन ये तो तय है कि हम यहाँ की ग्यारह इमारतों को एक साथ नहीं उड़ा सकते, ये लंबा काम हो जाएगा। एक रात में ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन इमारतें ही उड़ा सकते हैं, इतना भी बहुत ज़्यादा होगा आतंक फैलाने के लिए। सात मंजिला एक इमारत में एक फ्लोर पर पाँच फ्लैट हैं और इस तरफ पैंतीस फ्लैट हुए। कम से कम तीन सौ लोग तो एक बिल्डिंग में रहते ही होंगे। ज़्यादा, फैजल ने कहा, कम से कम पाँच सौ, और सब वीआईपी, पैसे वाले। हाँ, अगर तीन इमारतों को उड़ा दिया जाए तो ये बड़ा काम होगा, रईस बोला। काफ़ी बड़ा। मैरिन सोसाइटी जानी मानी जगह है। नेता, फिल्मी कलाकार और बड़े बिजनेसमैन यहाँ रहते। परंतु बाकी इमारतों को हम सूखा नहीं छोड़ेंगे, फैजल बोला। वो कैसे? बाकी इमारतों के पिलरों के साथ टाइम बम लगा दिए जाएंगे। जब वो फटेंगे तो पिलरों का सत्यानाश हो जाएगा और तब कोई भी इन फ्लैटों में नहीं रहना चाहेगा कि गिर न जाए, कि गिर न जाए, अफरा तफरी फैल जाएगी। शायद टाइम बमों से इमारत को ज़्यादा नुकसान पहुंचे। टाइम बम लगाने के लिए आठ दस आदमी ही काफ़ी है, वो दो घंटों में काम निपटा देंगे।
मेरा ख्याल है कि अहमद कह उठा, पहले टाइम बमों के धमाके किए जाएँ, सबका ध्यान उस तरफ़ बढ़ जाएगा तो मौके का फ़ायदा उठाकर जिन तीन इमारतों को डायनामाइट से उड़ाना है उन्हें। ये बकवास बात है अहमद। डायनामाइट लगाने के लिए हमें वक्त और सुकून भरा माहौल चाहिए। पहले बमों के धमाके हो गए तो हर कोई बाहर आ जाएगा और कोई हमारी हरकतों को देख भी लेगा। फिर हमें काम के बाद लाशें भी चाहिए। जब लोग अपने घरों में नहीं होंगे, बाहर होंगे तो काफ़ी बच जाएँगे। रईस कह उठा। मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ, फैजल ने कहा। पहले इमारतों को उड़ाया जाए, उसके बाद टाइम बम के धमाके हो। ऐसा ही सही, ये भी ठीक है, अहमद बोला। आओ, फैजल ने कहा, हम बाकी इमारतों पर भी नज़र मार ले। तीनों चल पड़े। देखने वालों को यही लगता था कि वे गप्पे हाँक रहे हैं, बातें कर रहे हैं। वो तो सपने में भी नहीं सोच सकते थे कि ये लोग मेरिन सोसाइटी को उड़ाने की योजना बना रहे हैं। फैजल, रईस बोला, मानो कि ये काम हमें करना हो तो कैसे करेंगे? इतनी गहराई में जाने की क्या ज़रूरत है? ज़रूरत है, हामिद अली को हमने ये सब बताना है। वो हमसे पूछ सकता है कि काम कैसे होगा। वो ज़रूर पूछेगा, अहमद बोला। हम ये कहकर पीछे नहीं हट सकते कि वहाँ बम लगा दो। कैसे लगाना है पूछेगा वो। ठीक है, मान लो हम तीन इमारतों को उड़ाते हैं। एक एक इमारत इकतीस पिलरों पर खड़ी है। इतने सारे पिलरों पर बारूद नहीं बिछाना है तो इमारत खड़ी करने के लिए कुछ पिलर महत्वपूर्ण होते हैं। बाकी पिलर तो उन महत्वपूर्ण पिलरों के सहायक होते हैं। अगर महत्वपूर्ण पिलर नहीं हो तो बाकी सब बेकार। समझे मेरी बात? हाँ। इकतीस पिलरों में मात्र दस बारह या चौदह पिलर ही महत्वपूर्ण होंगे और हमें उन पर ही बारूद लगाना होगा। हमें ये कैसे पता चलेगा कि वो महत्वपूर्ण पिलर कौन से हैं? अहमद बोला। इंजीनियर बताएगा। मैं जानता हूँ ऐसे इंजीनियर को जो हमें महत्वपूर्ण पिलरों के बारे में बता देगा। वो हम जैसा ही कोई है। उसे पहले ही यहाँ लाकर ये बिल्डिंग दिखानी होगी। वो महत्वपूर्ण पिल्लरों की निशानदेही कर देगा। ठीक है, ये काम हो गया, परंतु हम ये काम कैसे करेंगे? तीन इमारतों को उड़ाने के लिए हमें कम से कम बीस लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। आदमी मिल जाएँगे, हमारे ही लोग हैं। एक इशारा करने की देर है कि वो पहुँच जाएँगे, फैजल ने कहा।
तीनों सामने वाली इमारत की तरफ़ बढ़ रहे थे। इतने आदमियों को तुम बीता लाओगे? मेरे लिए ये मामूली काम है, फैजल ने अहमद पर नज़र मारी। तीन बार कार पर मुझे यहाँ आना होगा। हर बार कार में छः सात लोग रहेंगे। इस तरह मैं आदमियों को भीतर ले आऊँगा। कुछ दिक्कत आई तो वो नेता ठीक कर देगा। नेता को बताओगे कि हम मेरिन सोसाइटी उड़ाने जा रहे हैं। ज़रूरत पड़ी तो उस स्थिति में बताऊँगा। वो नेता हरामपंथी कर सकता। वो मेरे खिलाफ नहीं जा सकता। फैजल मुस्कुरा पड़ा। मेरी मुट्ठी में उसकी जान है, ये वो भी जानता है। तुम तो पहुँचे हुए लगते हो, रईस बोला। हम सभी पहुँचे हुए हैं, हमारे काम में कोई भी मामूली नहीं होता, फैजल ने शांत स्वर में कहा। और बारूद तो कारों की डिक्की में भीतर पहुँच जाएगा, अहमद बोला। हाँ, सुनने और कहने में कितनी आसान लगती है ये योजना, लागू करने पर पता चलेगा कि कितना कठिन काम है। तुम रईस की बात भूल रहे हो कि सोच लिया जाए कि काम करना है तो फिर कुछ भी कठिन नहीं होता। मैं पीछे नहीं हट रहा, अहमद मुस्कुरा पड़ा। यूँ ही बात कही है मैंने। ऐसी बातें मत करो जो कमज़ोर लोगों के मुंह से निकलती है। हम लोहा चबाने वालों में से हैं। तुम बातें अच्छी करते हो फैजल, रईस ने कहा। मैं काम भी बहुत बढ़िया करता हूँ। ज़रूर करते होंगे। अब हम हामिद अली से बात कर सकते हैं, उसे बता सकते हैं कि अभी तो बाकी इमारतों को देखो, उनके पिलरों की संख्या गिनो, इमारतें छोटी बड़ी हो सकती हैं, फैजल ने कहा। तब तक वे दूसरी इमारत के नीचे पिलरों के पास पहुंच गए थे। मेरी राय में हमें दो टारगेट तैयार रखने चाहिए, अहमद कह उठा। दोनों की निगाह अहमद की तरफ उठी। दो टारगेट? फैजल ने पूछा। हाँ, किसी हाल में हम एक टारगेट पर काम न कर पाए तो दूसरे पर काम किया जा सके। ये आइडिया भी अच्छा है, रईस ने तुरंत कहा। सावधानी के तौर पर ऐसा कर लेना ठीक होगा, फैजल सिर हिलाकर बोला। यहाँ का काम खत्म कर लें, फिर दूसरा टारगेट तलाश करेंगे। हम दोनों टारगेट हामिद अली के सामने रख देंगे, जो उसे पसंद आएगा उस पर वो काम कर लेगा, अहमद ने कहा। पर यह बात समझ नहीं आ रही कि वो क्यों आ रहा है। इन कामों को तो हम आसानी से कर देते। अगले दिन सुबह साढ़े दस बजे मुन्ना खान को मंसूर का फ़ोन आया। बोलो, मुन्ना ने कॉल रिसीव की।
गड़बड़ हो गई। जगमोहन घंटा भर पहले बंगले से निकला था कार पर। मैं और साजिद उसके पीछे थे। जगमोहन ने मार्केट से खाने पीने का सामान खरीदा और वापस चल पड़ा। परंतु कुछ आगे जाकर उसने कार की स्पीड तेज कर दी तो उसे पीछा होने का पता चल गया। लापरवाही रही तुम दोनों की, मुन्ना ने कहा। हम तो सतर्कता से ये काम कर रहे। जगमोहन तुम लोगों से भी सतर्क निकला, जो पीछा होने को बाप गया। लेकिन अब क्या पोजीशन है? खान ने पूछा। हम जगमोहन की कार के ही पीछे हैं। हमने कार को नज़रों से ओझल होने नहीं दिया। पीछा छोड़ दो, मेरे ख्याल से वो बंगले पर ही जाएगा। हाँ, तुम लोग वापस आ जाओ, लेकिन हमें उस पर नज़र रखनी है। पीछा कैसे छोड़ सकते हैं? इस तरह नज़र नहीं रखी जाती कि पार्टी को पता चल जाए कि उस पर नज़र रखी जा रही है। पीछा छोड़कर तुम दोनों वापस आ जाओ। मुझे कुछ और सोचना पड़ेगा कि देवराज चौहान और जगमोहन पर नज़र कैसे रखी जाए, कहकर मुन्ना ने फ़ोन बंद कर दिया। क्या हुआ? नदीम ने पूछा। मंसूर और साजिद जगमोहन के पीछे थे और जगमोहन को पीछा होने के बारे में पता चल गया, मुन्ना ने बताया। लापरवाही की होगी पीछा करने में। जरूरी नहीं कि लापरवाही हो, वो भी जगमोहन है, कम नहीं है, मुन्ना ने सोच भरे स्वर में कहा। मेरे ख्याल में देवराज चौहान और जगमोहन कल की घटना के बाद सतर्क हो चुके हैं। वो अभी भी सोच रहे होंगे कि कल उन्हें मौके पर किसने मरने से बचाया और ऐसा क्यों किया। जगमोहन सतर्क होगा तभी तो वो पीछा होने के बारे में बाप गया। अब तुमने उन्हें वापस आने को कह दिया, गफूर बोला। हाँ, इस तरह किसी पर नज़र नहीं रखी जाती कि उसे पता हो कि उस पर नज़र रखी जा रही है, मुन्ना ने कहा। अब हमें उस पर नज़र रखने का दूसरा ढंग इस्तेमाल करना होगा। हम सबको काम पर एक साथ लगना होगा। कभी कोई उनके पीछे होगा तो कभी कोई। कारें बदलती रहेगी, चेहरे बदलते रहेंगे तेजी से, और उन्हें किसी पर शक नहीं होगा। इस वक्त देवराज चौहान और जगमोहन अपने बंगले पर हैं। तुम सब फौरन तैयार हो जाओ चलने के लिए। हमने ऐसा मजबूत घेरा उन दोनों के गिर्द फैलाना है कि वो हर वक्त हमारी नज़रों में रहे। प्लान रास्ते में बताऊंगा, यहाँ से निकलने की तैयारी करो। हमें ज़्यादा कारों की ज़रूरत पड़ेगी, इकबाल ने कहा। मुंबई कारों से भरी पड़ी है, कोई कमी नहीं है, जितनी चाहे ले लो। रास्ते में से कारों का भी इंतजाम कर लेंगे।
जगमोहन ने हाथ में उठा रखे लिफाफों को भीतर प्रवेश करके किचन में रखा और सीधा देवराज चौहान के पास कमरे में पहुँचा। वो नहा धो चुका था और अखबार पर नजरें दौड़ा रहा था। अभी आते वक्त मेरा पीछा किया गया, जगमोहन ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। देवराज चौहान ने नजरें उठाकर देखा उसे। पीछा, देवराज चौहान के होठ सुकड़े। हाँ, कल की घटना के बाद मैं कुछ सतर्क था, जगमोहन ने बताया। जाते वक्त तो मुझे किसी पर शक नहीं हुआ, परंतु आते वक्त उस कार पर शक हो गया, क्योंकि उस कार को मैंने तब भी अपने पीछे देखा था जब बंगले से निकला था। चेक करने के लिए मैंने कार की रफ्तार बढ़ा दी तो उस कार की रफ्तार भी तेज हो गई, मेरे पीछे पीछे आने लगी। अब शक की कोई गुंजाइश नहीं बची थी। तब मैं सोच ही रहा था कि क्या करूं, तभी वो कार पीछे से गायब हो गई। देवराज चौहान ने अखबार एक तरफ रख दी। वो गंभीर दिखने लगा। मुझे पूरा विश्वास है कि पीछा करने वाले वही लोग हैं जो कल भी हमारे पीछे थे और समुद्र किनारे कामरान के आदमियों पर गोलियां चलाकर हमें बचाया। वो लगातार हम पर नजर रखे हुए हैं। संभव है ऐसा हो रहा हो, देवराज चौहान ने कहा। जगमोहन के होठ बिछ गए। कल ऐन मौके पर कोई यूं ही वहां नहीं पहुंच सकता। वो पहले से ही हम पर नजर रखे हुए थे। पर वो लोग हम पर नजर क्यों रख रहे हैं? जगमोहन का चेहरा सख्त हो गया। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगा ली। उन्होंने हमें कल बचाया क्यों? वो हमसे चाहते क्या हैं? इन बातों का पता लगाना होगा, देवराज चौहान बोला। कैसे? हम बाहर चलते हैं, वो हमारे पीछे आएंगे तो उन्हें पकड़कर ये बात पूछनी होगी। जानते हो कि वो कितने बड़े निशानेबाज हैं? वो रिवाल्वर रखते हैं। कल उन्होंने उन पांच पर गोलियां चलाई, तीन के सिरों में गोलियां लगी और दो के कंधों पर। उन्हें पकड़ना आसान नहीं। अपने सवालों के जवाब पाने के लिए उन्हें पकड़ना ही होगा। वो कब से हमारे पीछे हो सकते हैं? शायद कई दिन से। हम लापरवाह रहे और उनके बारे में जान नहीं सके, देवराज चौहान ने कहा। परंतु वो सिर्फ हम पर नज़र रखे हुए हैं। शायद उन्हें किसी मौके की तलाश है हमसे संपर्क बनाने। इसका मतलब है कई दिन से उन्हें हमसे संपर्क बनाने का मौका नहीं मिला, जबकि वो हमारा रहने का ठिकाना भी जानते हैं। मैं इस बात पर यकीन नहीं कर सकता। वो किसी खास चक्कर में हो सकते हैं और हम मुसीबत में पड़ सकते हैं।
वो पुलिस वाले नहीं हो सकते। क्यों? पुलिस वाले होते तो हमें पकड़ने के लिए इतना इंतज़ार न करते। कल हमें कामरान के आदमियों से बचाते नहीं। पुलिस ऐसे काम नहीं करती। देवराज चौहान के चेहरे पर सोच थी, वो कोई और ही लोग हैं। चलो उनसे बात करते हैं, जगमोहन ने कठोर स्वर में कहा। हम कार पर यहाँ से निकलते हैं, उन्हें दूर ले जाते हैं और किसी जगह उन्हें रोककर बात करते हैं। देवराज चौहान ने उठते हुए कहा, हम उन्हें इस तरह अपने पीछे नहीं लगा रहने दे सकते कि वो कभी भी हमें मुसीबत में डाल दे। सड़क पर गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ हैं, जगमोहन कह उठा। इस तरह हमें कैसे पता चलेगा कि कौन हमारे पीछे है? जो कार तुम्हारे पीछे थी, उस कार को पहचानने की चेष्टा करो। वही देख रहा हूँ, परंतु वो कार तो पीछे नज़र नहीं आ रही। उन्होंने कार बदल ली होगी, देवराज चौहान ने कहा। देवराज चौहान कार चला रहा था, जगमोहन उसकी बगल में बैठा था। हमें कार को किसी सुनसान जगह पर ले जाना होगा, देवराज चौहान ने कहा। हमारा पीछा करने वाले कहीं कामरान के गैंग के बाकी बचे लोग तो नहीं? ये संभव नहीं। कल हमें कामरान के आदमियों से बचाया गया था। ऐसा नहीं हो सकता कि हमें बचाने वाले दूसरे लोग हों और पीछा करने वाले कामरान के गैंग के बचे लोग। वो हमसे कामरान की मौत का बदला लेना चाहते हों और ऐसा होता तो पीछे लगे लोग हम पर हमला कर चुके होते, देवराज चौहान ने कहा। जगमोहन झुंझलाकर खिड़की से बाहर देखता कह उठा, कार को सुनसान जगह ले चलो, वहाँ निपटते हैं इनसे, दिमाग खराब कर दिया है कमीनों ने। पंद्रह मिनट बाद देवराज चौहान ने कार को ऐसी सड़क पर डाल दिया जो दो तीन चौराहों के बाद आगे कम ट्रैफ़िक वाली सड़क बन जाती थी। काफ़ी आगे नए फ्लैट बन रहे थे, इसलिए इस तरफ़ खास ट्रैफ़िक नहीं आता था। जगमोहन ने जेब से रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ले ली। आगे पीछे अभी भी गाड़ियाँ थी, परंतु पहले वाली सड़क से कम कारें थी और उन्हें मालूम था कि आगे जाने वाली काफ़ी कारों ने चौराहे पर से मुड़ जाना था और सीधी सड़क पर बहुत कम कारें जानी थी। ऐसी कार को पहचानने का प्रयत्न करो जो देर से हमारे पीछे हो, देवराज चौहान ने कहा। नदीम कार चला रहा था और इकबाल बगल में बैठा फ़ोन पर कह रहा था, देवराज चौहान और जगमोहन ऐसी सड़क पर बढ़ रहे हैं जो आगे जाकर सुनसान जैसी हो जाती है। इसका मतलब है उन्हें पीछा होने का शक है या पता है। वो शायद हम पर हाथ डालना चाहते हो वहाँ। उधर से वकील की आवाज़ कानों में पड़ी। ऐसे में हमारा उनके पीछे रहना ठीक नहीं होगा। तो क्या किया जाए? मुन्ना से बात करके देखता हूँ। तुम कहाँ हो?
तुमसे दो कार पीछे, अगले दो चौराहों के बाद सीधी जाती सड़क सुनसान होती चली जाती है। उस पर कम ट्रैफ़िक होता है। दूसरे चौराहे के बाद तुम सड़क किनारे अपनी कार रोक देना, उनके पीछे मत जाना। मुन्ना से बात करके तुम मुझे फ़ोन करो, इकबाल ने कहा और फ़ोन बंद करके नदीम से बोला, दूसरे चौराहे के बाद कार को सड़क किनारे रोक देना, आगे सड़क सुनसान हो रही है। तो क्या हर्ज है, हम पीछे। नहीं नदीम, इकबाल ने गंभीर स्वर में कहा, सुबह इन्हें पीछा होने का शक हो गया था। ऐसे में हो सकता है कि देवराज चौहान और जगमोहन पीछे लगे हम लोगों को ढूंढ निकालने के लिए सुनसान रास्ते पर जा रहे हों। मुन्ना से बात करो कि वकील मुन्ना से बात करके मुझे फ़ोन करेगा, इकबाल बोला। तुम ही फ़ोन कर लो मुन्ना को, एक ही बात है, वकील बात कर लेगा। मुन्ना है कहाँ? हमारे आसपास ही है। मुन्ना ने सुबह सही ढंग से स्थिति को पहचाना था, तभी तो उसने पीछा करने के सारे इंतज़ाम बदल दिए। अगर इंतज़ाम न बदले होते तो पीछा करने वाले अब मुसीबत में फंस सकते थे, इकबाल ने कहा। साजिद और रियाज की कार तो देवराज चौहान की कार से आगे है। हाँ, पाँच मिनट पहले ही देवराज चौहान की कार को उन्होंने ओवरटेक किया था। तभी इकबाल का फ़ोन बजा। हाँ, इकबाल ने बात की। मुन्ना कहता है कि दूसरे चौराहे के बाद कार को सड़क किनारे रोक लो। वकील की आवाज़ आई, तो उनके पीछे कौन? हम सब वहीं रुक रहे हैं। साजिद और रियाज की कार देवराज चौहान की कार से आगे हैं। वे, वो दोनों मुन्ना के संपर्क में हैं। मुन्ना इस काम को संभाल रहा है और जो उसने कहा है वो तुम्हें बता दिया। दूसरे चौराहे के बाद मुन्ना भी वहीं रुकेगा। वो मेरी कार से कुछ पीछे है। बाकी बातें वही होंगी कि देवराज चौहान और जगमोहन पर कैसे नज़र रखनी है। साजिद और रियाज उनके आगे पीछे रहेंगे। इस तरह तो देवराज चौहान को उन पर शक हो जाएगा। नहीं होगा। ऐसा होने से पहले ही वो वहाँ से निकल जाएँगे और उनकी जगह कोई दूसरा ले लेगा। लगता है मुन्ना ने तुम्हें प्लान बता दिया है, तभी तुम तुम भी प्लान सुन लेना। दूसरे चौराहे के बाद मिलते हैं। सुनसान सड़क पर उनकी कार को मध्यम गति से आगे बढ़ते पाँच सात मिनट हो चुके थे, परंतु पीछे उन्हें ऐसी कोई कार नज़र नहीं आ रही थी कि जिस पर यह शक किया जा सके कि वो पीछे है। तीन कारें उनसे आगे चल रही थी, दो कारें पीछे अवश्य थी, परंतु वो जानते थे कि वो कारें उनका पीछा नहीं कर रही। कभी कभार कोई तेज रफ्तार से आती कार उन्हें ओवरटेक करती आगे निकल जाती थी। छह किलोमीटर के बाद ये सड़क पुनः शहर की भीड़ भाड़ वाली सड़क से जा मिलती थी।
सड़क के दोनों तरफ़ खुली जगह और झाड़ियाँ थी। दो किलोमीटर आगे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, जहाँ पर सड़क टूटी फूटी थी और वाहनों की रफ्तार बहुत कम हो जाती थी। एक किलोमीटर तक यही हाल रहता था। यही वजह थी कि इस तरफ़ कम ही वाहन आते थे। लगता नहीं कि कोई हमारा पीछा कर रहा हो, जगमोहन पीछे देखता उलझन भरे स्वर में कह उठा। तुम्हें यकीन है कि सुबह तुम्हारा पीछा किया गया? देवराज चौहान बोला। मेरे यकीन पर तुम्हें शक हो तो कहो, जगमोहन ने शांत स्वर में कहा। कोई शक नहीं है, फिर भी मैंने पूछा। हैरानी है कि वो लोग कहाँ चले गए। वो कहीं नहीं गए, हमारे आसपास ही होंगे, देवराज चौहान ने होठ बीच कर कहा। वो आगे की या पीछे की कारों में भी हो सकते हैं, कहीं भी हो सकते हैं, हमें जल्दी ही उसका एहसास हो जाएगा, देवराज चौहान बोला। अब हम यह भी सोच सकते हैं कि हमारा पीछा करने वाले अनाड़ी नहीं है। वो बेवकूफ़ होते तो अब तक हमने उन्हें देख लिया होता। अगर वो कई दिन से हम पर नज़र रख रहे हैं तो मतलब की बात के लिए सामने क्यों नहीं आते? उनके लिए शायद सही वक्त अभी नहीं आया होगा। उनके पीछे लगे होने की वजह से हमें कल ये फ़ायदा तो मिला कि उन्होंने हमें बचाया। अपने मतलब के खातिर, मतलब कि हम ज़िंदा रहें और वो हमसे बात कर सकें। देवराज चौहान मुस्कुरा पड़ा। समझ में नहीं आ रहा कि ये चाहते क्या हैं, बात होगी तो समझ में आएगा, जगमोहन कह उठा। साजिद और रियाज देवराज चौहान से आगे के आगे वाली कार में थे। इस वक्त कारें पचास की स्पीड से भाग रही थी। कार चलाते साजिद की निगाह शीशे से होती पीछे आ रही कारों पर थी। देवराज चौहान की कार उसे नजर आ रही थी। इस दौरान कार चलाने पर भी ध्यान रखे हुए था। बगल में बैठा रियाज भी कभी कभार पीछे देख लेता था। रियाज बिना कुछ कहे मोबाइल पर नंबर मिलाने लगा। उसे अपनी पोजीशन बताओ और पूछो कि अब क्या करना है। पीछे अपने आदमी की कोई कार नज़र नहीं आ रही। देवराज चौहान और जगमोहन जानबूझकर इस खाली सड़क पर आए हैं ताकि पीछा करने वालों को देख सके। हाँ, लेकिन हम तो उनसे आगे हैं, साजिद हंसा। वो सोच भी नहीं सकता कि पीछा आगे रहकर हो रहा है। रियाज ने मुस्कुराकर फोन कान से लगा लिया। दूसरी तरफ बेल जा रही थी। तुम्हारा फोन क्यों नहीं मिल रहा? मुन्ना की जल्लाई आवाज़ कानों में पड़ी। मैं कब से ट्राई कर रहा हूँ, पर मेरा फ़ोन तो खाली पड़ा था, व्यस्त नहीं था। अपनी पोजीशन बताओ, उधर से मुन्ना ने पूछा। हम देवराज चौहान और जगमोहन की कार के आगे चल रहे हैं। बीच में एक कार है। वो लोग सोच भी नहीं सकते कि पीछा करने वाले आगे हो सकते हैं। पीछे उसकी कार हमें नज़र आ रही है। ये अच्छा रहा।
पचास की रफ्तार है कारों की। अगले चार किलोमीटर के बाद ये सड़क मुख्य सड़क से मिल जाएगी। वो भीड़ वाली सड़क है। क्या हम वहाँ भी उनका पीछा करें? जबकि हमारी कार वो तुरंत पहचान लेंगे, क्योंकि हम इस वक्त आगे चल रहे हैं। मैं समझ गया तुम्हारी बात, मुन्ना की आवाज़ कानों में पड़ी। तुम सिर्फ़ इसी सड़क तक उन पर नज़र रखोगे और फ़ोन पर मुझे बताते रहोगे। तीन कारें यहाँ से चल रही हैं, जिसमें मंसूर, शकील, मुस्तफ़ा वकील और नदीम इकबाल होंगे। एक एक करके वो कारें तुम लोगों के पास पहुंचेगी। मुख्य सड़क पर पहुँचते ही उनमें से कोई भी उनके पीछे लग जाएगा और बाकी दो कारें भी कुछ फासले पर चलती रहेगी। थोड़े थोड़े वक्त के बाद पीछा करने वाली कारें बदलती रहेगी। ये ठीक है तो तब हम क्या करेंगे? तुम इनमें से किसी के साथ संपर्क बनाए रखना और ज़्यादा फासला रखकर उनकी तरफ़ बढ़ते रहना। हम ज़बरदस्त घेरा बनाकर देवराज चौहान और जगमोहन के पीछे रहेंगे, मुन्ना ने उधर से कहा। ऐसा क्यों? उन्हें अपना पीछा किए जाने पर शक हो चुका है और मैं नहीं चाहता कि वो हमारे हाथ से निकल जाएँ। ये हामिद अली अब आने में इतनी देर क्यों लगा रहा है? रियाज बोला। उसकी बात वो ही जाने और हमें बताया भी नहीं कि मामला क्या है। हुक्म दे दिया कि देवराज चौहान और जगमोहन को ढूंढो और नज़र में रखो उन्हें। मारने को कहता तो अब तक मार दिया होता, उठाना होता तो उठा लिया होता। हर वक्त उन्हें नज़रों में रखना भी तो आसान नहीं। हामिद अली हमें हर महीने नोट देता है तो हम उसके लिए काम करते हैं। वो जो कहेगा वही हमें करना है, मुँह नहीं खोलना। रियाज ने गहरी सांस ली। हामिद अली की पसंद के हिसाब से काम करो, वो जो चाहता है वो ही करो। कर तो रहा हूँ, तुम चारों की कारों को कब भेज रहे हो? फ़ोन बंद करो, उन्हें अभी रवाना कर रहा हूँ। रियाज ने फ़ोन बंद करके साजिद से कहा। कारों में मंसूर, शकीर मुस्तफ़ा, वकील नदीम इकबाल आ रहे हैं। प्लान क्या है? वो भी देवराज चौहान के आसपास पहुंचकर भीड़ का हिस्सा बन जाएँगे। ये सड़क जब आगे जाकर मुख्य सड़क से मिलेगी तो उनमें से कोई देवराज चौहान और जगमोहन की कार के पीछे लग जाएगा। बाकी सब भी कुछ फासले पर रहेंगे। थोड़ी थोड़ी देर बाद पीछा करने वाली कारें बदलती रहेंगी कि उन्हें पीछा किए जाने का शक न हो। हम कुछ ज़्यादा ही फासला रखकर वहाँ रहेंगे। इस तरह कब तक देवराज चौहान को नज़र में रख सकेंगे, जबकि उन्हें पीछा किए जाने का शक है, साजिद बोला। यही तो मैंने कहा मुन्ना को, कोई भी मामला इतना लंबा नहीं खींचना चाहिए। हमें मुन्ना ने जो कहा है वही करना है। ये काम मुन्ना ने अपने सिर ले लिया है, वो हेड बन बैठा है। अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो हामिद अली के सामने उसे ही जवाब देना पड़ेगा, साजिद ने सोच भरे स्वर में कहा। ये कहकर तुम या कोई भी खुद को बचा नहीं सकता।
देवराज चौहान और जगमोहन को नज़र में रखने की ज़िम्मेदारी हम सबकी है। हम सबने ही हामिद अली के सामने जवाब देना होगा, इसलिए गड़बड़ न ही हो तो ठीक होगा, रियाज गंभीर स्वर में बोला। यहाँ पर भारी पैमाने पर फ्लैट बन रहे थे। बड़ी बड़ी मशीनें इधर उधर बिखरी पड़ी थी। आसमान को छूते ढांचे दिखाई दे रहे थे। सैकड़ों मजदूर काम कर रहे थे। जगह जगह से सड़कें टूटी हुई थी, खड्डे थे, कहीं मिट्टी के ढेर थे तो कहीं पानी से भरा हुआ था, तो कहीं पर रास्ता इतना तंग था कि एक बार में एक तरफ़ का एक ही वाहन निकल सकता था। ऐसे में दूसरी तरफ़ के वाहनों को रुकना पड़ता। तंग रास्ते पर कंस्ट्रक्शन कंपनी की तरफ़ से तैनात एक गार्ड आने जाने वाले ट्रैफ़िक को संभाल रहा था। देवराज चौहान की तरफ़ वाला ट्रैफ़िक दस मिनट से रुका हुआ था। फिर गार्ड ने हाथ देकर दूसरी तरफ़ वाले ट्रैफ़िक को रोका और इधर वाले ट्रैफ़िक को चालू कर दिया। कारें आगे बढ़ने लगी। देवराज चौहान सावधानी से कार को आगे बढ़ाने लगा, परंतु जगमोहन की निगाह तो बगल वाली कार पर टिकी थी, जिसमें मुस्तफ़ा और वकील बैठे थे। दस मिनट तक मुस्तफ़ा और वकील की कार पास ही खड़ी रही। मुस्तफ़ा तो स्टेयरिंग सीट पर आराम से बैठा था, परंतु वकील बार बार देवराज चौहान और जगमोहन को देख रहा था। ऐसे में जगमोहन और वकील की निगाह आपस में कई बार मिली। जगमोहन मन ही मन सतर्क हुआ कि वो आदमी बार बार उन्हें क्यों देख रहा है, कहीं ये पीछा करने वालों में से तो नहीं। ये बात जगमोहन ने देवराज चौहान को नहीं बताई कि वो गलत भी हो सकता है। उस तंग रास्ते से कार निकल गई। आगे फिर खुला रास्ता था, परंतु दूर तक सड़क खराब थी। चींटी की रफ्तार से कारें आगे बढ़ती रही। आगे जाकर वो सड़क भीड़ भरे ट्रैफ़िक से भरे रास्ते से जा मिली थी। वो सब कारें पुनः भीड़ का हिस्सा बन गई। कोई फ़ायदा नहीं हुआ, देवराज चौहान बोला। हाँ, जगमोहन ने गहरी सांस ली। हमने तो सोचा था कि पीछा करने वाला दिख जाएगा हमें। वो दिखेगा, आज नहीं तो कल दिखेगा, देवराज चौहान ने सिर हिलाकर कहा। हमें सिर्फ़ ये जानना है कि वो लोग कौन है और क्यों हम पर नज़र रख। कहते कहते जगमोहन ने गर्दन घुमाकर यूँ ही पीछे देखा तो अगले ही पल चौंक पड़ा। पीछे मुस्तफ़ा और वकील की कार थी। वकील इधर ही देख रहा था। दोनों की नज़रें मिली। जगमोहन के मस्तिष्क को झटका लगा। उसके दांत पिच गए। वो मिल गए। जगमोहन गुर्रा उठा। कहाँ? देवराज चौहान के होठों से निकला। पीछे वाली सफ़ेद कार। जगमोहन ने जेब में पड़ी रिवाल्वर पर हाथ फेरा। वो उस सड़क पर भी थे जहाँ से हम आए हैं। उस आदमी से कई बार मेरी नज़रें मिली थी और अब पीछे देखा तो वो इधर ही देख रहा था। फिर नज़रें मिली।
सड़क पर वाहनों की भीड़ थी। हर दो मिनट बाद वाहन रुक जाते थे। मैं उनके पास जा रहा हूँ। तुम इसी तरह कार चलाते रहना, जगमोहन बोला। उन्हें इसी कार के पीछे पीछे लाऊँगा। तुम किसी ऐसी सड़क पर पहुँचना कि कारों को रोक सकें, उनसे बात कर सकें। सतर्कता से काम करना, वो खतरनाक हैं, देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा। इसी पल आगे बढ़ते वाहन पुनः रुकने लगे। आगे की कार रुकते ही देवराज चौहान ने भी कार रोकी तो जगमोहन ने उसी पल दरवाज़ा खोला। बाहर निकलता और दरवाज़ा बंद करते हुए पीछे की तरफ़ बढ़ गया। देवराज चौहान की निगाह पीछे का दृश्य देखने वाले शीशे पर जा टिकी। उसे कार नज़र आ रही थी। जगमोहन ने उस कार का पीछे वाला दरवाज़ा खोला और भीतर जा बैठा और फुर्ती से रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ले ली कि आगे बैठा मंसूर फ़ौरन पलटकर कह उठा, ए, तुम हमारी कार में क्यों घुस आए? चलो बाहर निकलो। जगमोहन ने हाथ आगे बढ़ाकर दोनों सीटों में हाथ डालकर रिवॉल्वर उसकी कमर से लगाई। ये क्या? मंसूर ने कहना चाहा। चुपचाप रहो और आगे वाली कार के पीछे पीछे चलना है। तमाशा किया तो गोली मार। तभी रुका ट्रैफ़िक चल पड़ा। उस कार के पीछे रहो, अगर मरना नहीं चाहते, जगमोहन गुर्राया। कार भीड़ में मध्यम गति से आगे बढ़ने लगी। कौन हो तुम जो? तुम बहुत अच्छी तरह जानते हो कि मैं कौन हूँ, जगमोहन ने शब्दों को चबाकर कहा। हमारी आँखें कितनी बार मिली है, ये बात तो तुम जानते ही हो। तुम नज़र रखने में चूक गए थोड़ा सा। ये क्या कह रहे हो? मुझे समझ नहीं। समझ आ जाएगा, आगे वाली कार के पीछे चलते रहो। तुम पागल हो जो ऐसा कर रहे। सही कहा, जगमोहन गुराया। मेरी बात न मानी तो गोली मार दूँगा, तुम मेरे से चालाक नहीं।
आज की कहानी बस यहीं तक। कहानी का अगला भाग जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। अगर यह नावल आपको पसंद आया हो तो please like, share, subscribe my channel.